नमस्कार आप देख रहे हैं Capital TV उत्तर प्रदेश और मैं हूँ आपके साथ राशप्रीत कौर दिल्ली में मेट्रो कई साल से दौड रही है लेकिन इन दिनों दिल्ली में UP मेट्रो की काफी चर्चा हो रही है UP मेट्रो में सफर करने के साथ ही लोगों को पाटी करने या शादी के लिए प्री वेडिंग शूट करने की भी भारी शूट दी जा रही है क्या है पूरी खबर देखिए इस खास रिपोर्ट में UP मेट्रो ने कम समय में अपनी अलग पहचान बनाई है इन दिनों दिल्ली तक UP मेट्रो की काफी चर्चा है मेट्रो में जन्म दिन की पाटी मनाने और प्री वेडिंग के साथ साथ फिल्मी सूटिंग की भी अनुमती दी जा रही है उत्ते प्रदेश मेट्रो ने लोगों से जुड़ने का एक्स्ट्रा इंकम के स्रोतों के लिए अतिरिक प्रयास कर रहा है अधिकारियों ने दावा किया है किस बात को लेकर लखनव मेट्रो और कानपुर मेट्रो दोनों के यातरियों से बहुत अच्छी प्रतिक्रिया मिली है उत्र प्रदेश मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन को नई दिली में आयोजीत अर्वन मोबिलिटी इंडिया सम्मेलन 2023 में लखनव मेट्रो के लिए सर्व स्रिष्ट यातरी सेवाओं और संतुस्टी के साथ मेट्रो रेल स्रेनी में सार्वजनिक परिवहन में सबसे स्रिष्ट होन आने का आग्रा कर रहे हैं एक वरिस्ट अधिकारी ने बताया मेट्रो कोच में जन्म दिन की पाटी का आयोजने कैसी पहल है ये कानपूर में काफी लोग प्रिये हो गया है जहां मेट्रो की शुरुआत दिसंबर 2021 में हुई थी दिल्ली में आवास और शहरी मामलों में मंत्र लिया जाता है उन्होंने कहा जन्म दिन समारों में हिस्सा लेने वाले को उस समय के लिए टोकन खरीदना होगा जिस दोरान वो मेट्रो में रहना चाहते हैं और 500 रुपए का एक साज सुल्क देना होगा जिसका उपयोग हम कोच को सजाने के लिए करेंगे वहीं प्री देखा आपने किस तरह अब यूपी मेट्रो में सिर्फ 500 रुपए देकर अपनी जनम दिन की पार्टी मना सकते हैं और साथ ही साथ 10,000 में प्री वेडिंग शूट भी करवा सकते हैं जो की वाकी में मेट्रो रेल को आपरेशन की एक अनोखी पहल है इस खबर में फिलहाल के के लिए देखते रहें कापिल टीवी उत्तर प्रदेश